स्वागत है। आज हमारा सेकंड लेक्चर होगा मैथमेटिक्स का, और जिसमें हम क्या पढ़ रहे हैं, मैट्रिक्स पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? मैट्रिक्स। तो उस मैट्रिक्स का सेकंड लेक्चर है। कौन सा लेक्चर है? सेकंड लेक्चर है। तो मैट्रिक्स का सेकंड लेक्चर है, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा था फर्स्ट लेक्चर में? मैट्रिक्स का इंट्रोडक्शन पढ़ा था, मैट्रिक्स का ऑर्डर पढ़ा था, मैट्रिक्स का इंटरसेक्शन पढ़ा था, मैट्रिक्स की कोटि क्या होगी, अवयव क्या होंगे। तो यहाँ पर जो बेसिक पढ़ा उसका हम क्या कर देते हैं, क्वेश्चन के अनुसार क्या कर देते हैं, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या कर देते हैं, रिवीजन कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं क्वेश्चन फर्स्ट लिख रहा हूँ, इसमें क्वेश्चन फर्स्ट। तो यहाँ पर मैट्रिक्स ए है आपके पास में two five thirty five minus two five point two twelve है, root three one minus five, ये ये दे रखा आपको मैट्रिक्स, ये मैट्रिक्स दे रखा आपको। तो आपको क्या ज्ञात करना है इसमें, मैट्रिक्स का फर्स्ट ऑर्डर ज्ञात करना है। इसका क्या ज्ञात करना है? ऑर्डर, क्रम ज्ञात करना है। इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होगा, इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होगा। अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या, इसमें एलिमेंट कितने होंगे, एलिमेंट कितने होंगे। फिर उसके बाद में ए बारह एलिमेंट ज्ञात करना आपको, ए तेरह, ए बाईस, ए तेईस, ए बत्तीस और A fourteen, A twenty five, A twenty four, ये एलिमेंट ज्ञात। तो मैट्रिक्स का ऑर्डर ज्ञात करना है। तो मैट्रिक्स का ऑर्डर कैसे लिखेंगे? तो मैंने क्या कहा, पहले इसमें क्या देखो, इसमें पंक्तियों की संख्या। तो पंक्ति क्या होती है? हॉरिजॉन्टल लाइन, पंक्ति, पहली पंक्ति, दूसरी पंक्ति और तीसरी पंक्ति। तो यहां पर तीन पंक्ति होगी। कितनी पंक्ति होगी? तीन पंक्ति होगी। फिर इसके बाद में क्या लिखेंगे? स्तंभ लिखेंगे। क्या लिखेंगे इसमें? स्तंभ। कॉलम क्या होगा? तो कॉलम क्या होगा? ऊर्ध्वाधर लाइन। कौन सी लाइन? ऊर्ध्वाधर लाइन। तो ऊर्ध्वाधर लाइन क्या होगी? पहली लाइन, तो पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम और चौथा कॉलम। तो तीन इंटू चार, तीन इंटू चार हो गया यहां पर।
तो यहाँ पर जो मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर, तो मैट्रिक्स का ऑर्डर यहाँ पर क्या होगा? मैट्रिक्स का ऑर्डर, क्रम ऑर्डर, तो मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना होगा? तीन इंटू चार। तो पहला जो आंसर है, पहला क्वेश्चन क्या दे रखा था, इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है? तो इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होगा? तीन इंटू चार, तीन इंटू चार। तीन कैसे आया? हॉरिजॉन्टल लाइन, पहली लाइन, दूसरी लाइन और ये तीसरी लाइन, तो तीन पंक्ति हो गई। स्तंभ, पहला स्तंभ, दूसरा स्तंभ, तीसरा स्तंभ और चौथा स्तंभ। तो इस मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना होगा? तीन इंटू चार का हो गया, तीन इंटू चार का इस मैट्रिक्स का ऑर्डर। सेकंड क्वेश्चन क्या दे रखा है? अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या। तो अवयवों की संख्या यहाँ पर क्या होगी? तो जो आपने मैट्रिक्स का ऑर्डर ज्ञात किया, तो मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना है? तीन इंटू चार। तो पहले का आंसर, ये सेकंड आंसर क्या हो जाएगा? उपस्थित अवयवों की संख्या, उपस्थित अवयवों की संख्या। तो उपस्थित अवयवों की संख्या यहाँ पर कितनी हो जाएगी? जो ऑर्डर है वो तीन इंटू चार, तो गुणा कर दो कितना आ गया? ट्वेल्व है। तो इस मैट्रिक्स में उपस्थित अवयवों की संख्या कितनी हो जाएगी? ट्वेल्व हो जाएगी। कोई भी मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर दे रखा है एम इंटू एन दे रखा है, एम इंटू एन, तो एम और एन को मल्टीप्लाई कर दो तो एम एन आएगा। तो एम एन क्या होगा? मैट्रिक्स में उपस्थित अवयवों की संख्या। जैसे इस मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना है? तीन इंटू चार है, तीन इंटू चार है, तो तीन इंटू चार को क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो तो कितना जाएगा? ट्वेल्व है। तो ट्वेल्व इसमें कितने हो जाएंगे? एलिमेंट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? एलिमेंट हो जाएंगे। फिर इसके बाद में निकालना है ए ट्वेल्व है, ए ट्वेल्व एलिमेंट क्या होगा? तो ए ट्वेल्व का मतलब यहां पर जैसे मैंने लिखा था ए आई जे, आई का मतलब होता है पंक्ति और जे का मतलब क्या होता है? स्तंभ। जे का मतलब क्या होता है? स्तंभ। तो आई का मतलब होता है पंक्ति, जे का मतलब है स्तंभ। ए आई जे का मतलब होता है आई पंक्ति में और जे स्तंभ में। तो ए आई जे का मतलब होगा आई पंक्ति में, आई जे स्तंभ में। तो ये कौन सा अवयव है? दो कौन सा अवयव है? दो कहां पर स्थित है? दो पहली पंक्ति में है। कौन सी पंक्ति में है? पहली पंक्ति में है। और कौन से स्तंभ में है? पहले स्तंभ में, पहले स्तंभ में। तो दो क्या होगा यहां पर? ए ग्यारह एलिमेंट कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ए ग्यारह एलिमेंट कहलाएगा। सभी एलिमेंटों के बारे में बता रहा हूं मैं, इनके अलावा भी सारे बता रहा हूं। फाइव क्या होगा?
पाँच है वो कौन सा एलिमेंट होगा यहाँ पर? पाँच कौन सी पंक्ति में है? पहली पंक्ति में है। कौन से स्तंभ में है? दूसरे स्तंभ में है। तो ये क्या हो गया? ए बारह हो गया। पाँच कौन सी पंक्ति में था? पहली पंक्ति में, तो वन लिख दिया। कौन से स्तंभ में? दूसरे स्तंभ में, तो ए बारह। फिर यहाँ पर उन्नीस, उन्नीस क्या होगा? पहली पंक्ति में और कौन से स्तंभ में? तीसरे स्तंभ में, तो ए तेरह कितना? उन्नीस। और माइनस सात क्या होंगे? पहली पंक्ति में और चौथे स्तंभ में, तो माइनस सात, माइनस सात। अब पैंतीस, थर्टी फाइव, पैंतीस, पैंतीस कौन सी पंक्ति में होगा? देखो कौन सी पंक्ति में? दूसरी पंक्ति में, तो दूसरी पंक्ति कौन से स्तंभ में? पहले स्तंभ में, तो वन आ गया, तो थर्टी फाइव। फिर इसके बाद में माइनस टू, माइनस टू कौन से एलिमेंट में होगा? तो दूसरी पंक्ति और दूसरे स्तंभ में होगा, तो माइनस टू लिख दो। और फाइव अपॉइंट टू, पांच बटे दो कौन सी पंक्ति में? दूसरी पंक्ति में और तीसरे स्तंभ में, तो ए तेईस लिखो। और ट्वेल्व कौन सी पंक्ति में? दूसरी पंक्ति और चौथे स्तंभ में होगा। फिर इसके बाद में ये रूट थ्री, तो रूट थ्री कौन सी पंक्ति में? तीसरी पंक्ति में और पहले स्तंभ में होगा। एक कौन सी पंक्ति में होगा? तीसरी पंक्ति दूसरे स्तंभ में होगा। माइनस पांच कौन सी पंक्ति में? तीसरी पंक्ति तीसरे स्तंभ में। और सत्रह है वो तीसरी पंक्ति और चौथे स्तंभ में होगा। तो आपको जो ज्ञात करना है वो आपने ज्ञात कर लिया। ए ट्वेल्व है तो ए ट्वेल्व कौन सा आएगा? पांच। ए थर्टीन, ए थर्टीन का मतलब क्या है? पहली पंक्ति तीसरे स्तंभ में, तो पहली पंक्ति कौन सी है? ये रही पहली पंक्ति, तीसरा स्तंभ, पहला स्तंभ, दूसरा स्तंभ, तीसरा स्तंभ, तो ए तेरह कितना हो जाएगा? उन्नीस। कितना हो जाएगा? उन्नीस। ए बाईस कितना हो जाएगा? Minus two. ए तेईस कितना हो जाएगा? फाइव अपॉइंट टू। और ए थर्टी टू, थर्टी टू कितना हो गया? वन। ए फोर्टीन कितना होगा? माइनस सेवन। क्या जाएगा? माइनस सेवन। तो ये पहला फर्स्ट क्वेश्चन आपको सोल्व करा दिया। अब यहाँ पर जैसे ये मैट्रिक्स दे रखे हैं, इस मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना है? तीन इंटू चार है, तीन इंटू चार। तो उस तीन इंटू चार मैट्रिक्स का ऑर्डर सेकंड क्वेश्चन में बता रहा हूं। तो सेकंड क्वेश्चन से पहले हम क्या करते हैं, थोड़ा एक्स्ट्रा बात इसकी ज्ञात कर लेते हैं। कोई भी मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर दे रखा है आपको तीन इंटू चार है, ये ऑर्डर है मैट्रिक्स का। तो उसमें उपस्थित अवयवों की संख्या कितनी हो गई? उपस्थित उपस्थित अवयवों की संख्या। तो उपस्थित अवयवों की संख्या कितने होंगे? तीन इंटू चार कितने होंगे? बारह। कितने होंगे? बारह हो गए। तो उपस्थित अवयवों की संख्या बारह हो गए। अब इस आप पूछिए, कोई भी मैट्रिक्स है, कोई भी मैट्रिक्स है, किसी मैट्रिक्स में, क्वेश्चन लिख रहा हूं मैं एक्स्ट्रा, किसी मैट्रिक्स में, में उपस्थित अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या बारह है। उपस्थित अवयवों की संख्या कितनी है? बारह। तो मैट्रिक्स का, मैट्रिक्स का संभावित, संभावित क्रम क्या होगा? क्या होगा? इस मैट्रिक्स का पॉसिबल ऑर्डर क्या होगा? कोई भी मैट्रिक्स है उसमें उपस्थित अवयवों की संख्या कितनी है? बारह है। उपस्थित अवयवों की संख्या कितनी है? बारह है। तो उसमें उपस्थित मैट्रिक्स का संभावित ऑर्डर क्या होगा? तो हम क्या करेंगे, जो बारह दे रखा है उसका एलिमेंटों की संख्या कितनी है? बारह है। तो इसको आप क्या ले सकते हैं? संभावित क्रम क्या हो सकता है? संभावित क्रम। अब देखो बारह कैसे आएंगे, दो संख्या देखनी है, अभाज्य गुणनखंड देख लो, जैसे बारह, जैसे बारह को एक से गुणा किया तो बारह, ये ऑर्डर हो सकता है, मतलब बारह पंक्ति हो सकती है, एक स्तंभ हो सकता है। दूसरा ऑर्डर क्या हो सकता है इसमें, एक पंक्ति और बारह स्तंभ हो सकते हैं, एक पंक्ति बारह स्तंभ हो सकते हैं। या दूसरा ऑर्डर क्या हो सकता है, चार इंटू तीन हो सकता है, चार इंटू तीन हो सकता है, चार तो पंक्ति हो सकती है, तीन स्तंभ, या तीन इंटू चार हो सकता है, तीन इंटू चार हो सकता है, या फिर छह इंटू दो हो सकता है, या दो इंटू छह हो सकता है। ठीक है, ये यहां पर क्या हो गए, मैट्रिक्स के संभावित ऑर्डर हो गए, संभावित ऑर्डर। बारह आपको देखना है, तो बारह किन दो संख्याओं को मल्टीप्लाई करने पर बारह आएगा वो देखना आपको। तो दो संख्याओं को देखना है कि किन दो संख्याओं को गुणा करने पर बारह आ जाए। तो बारह इंटू वन, तो बारह इंटू वन कितना होता है, बारह होता है। तो बारह तो पंक्ति होगी, एक स्तंभ हो गया। या इसको आप ऐसे भी ले सकते हैं, एक इंटू बारह, एक पंक्ति बारह स्तंभ हो गए। दूसरा ऑर्डर क्या बन सकता है, चार इंटू तीन का बन सकता है। ठीक है, चार पंक्ति होगी और तीन स्तंभ हो गए। सेकंड क्या बन सकता है, तीन इंटू चार का भी बन सकता है, छह इंटू दो का या दो इंटू छह का। तो इस प्रकार के क्वेश्चन और सोल्व करते हैं इसमें। तो सेकंड क्वेश्चन को सोल्व करते हैं इसमें। तो फर्स्ट क्वेश्चन तो सोल्व कर दिया, अब सेकंड क्वेश्चन देखो इसमें।
सेकंड क्वेश्चन, किसी मैट्रिक्स में, में उपस्थित अवयवों की संख्या चौबीस है तो संभावित क्रम, या इसको हम क्या बोल सकते हैं, कोटियां होगी। संभावित क्रम क्या होगा या कितनी कोटियां होगी, क्या होगा, क्या होगा। तो संभावित क्रम क्या हो सकता है, यहां पर कितना दे रखा है चौबीस, अवयवों की संख्या कितनी है चौबीस है, तो चौबीस है तो यहां पर ऑर्डर क्या हो सकता है, चौबीस इंटू वन हो सकता है या वन इंटू चौबीस हो सकता है। एक इस ऑर्डर की भी बन सकती है मैट्रिक्स, इस ऑर्डर की भी बन सकती है। फिर क्या बन सकता है, चौबीस कैसे आएगा, बारह इंटू दो से गुणा कर दो तो बारह पंक्तियों की दो स्तंभ हो गया, या दो इंटू बारह का बन जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद में छः इंटू चार का बन सकता है ऑर्डर, छह पंक्ति चार स्तंभ हो गया, या चार इंटू छह का बन सकता है। और देखो बा-, चौबीस आने चाहिए, ऐसी दो संख्या देखो जिनका मल्टीप्लिकेशन या गुणनफल कितना हो जाए, ट्वेंटी फोर आ जाए। तो चौबीस इंटू वन लिख दिया, तो इसको आप लिख सकते हैं वन इंटू चौबीस भी लिख सकते हैं, बारह इंटू टू लिख दिया, या टू इंटू बारह, छः इंटू फोर या फोर इंटू सिक्स लिख दिया। तो ये संभावित ऑर्डर हो गई। इसी का दूसरा पार्ट दे रखा है क्वेश्चन, यदि, यदि मैट्रिक्स में उपस्थित, उपस्थित अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या तेरह है, क्या है तेरह, तो संभावित क्रम क्या होगा, संभावित क्रम क्या होगा, क्रम क्या होगा, इसका ऑर्डर देखना है। तो ऑर्डर क्या हो सकता है, तो तेरह दे रखा है तो तेरह का ऑर्डर क्या हो सकता है, तेरह इंटू वन हो सकता है या वन इंटू तेरह हो सकता है। मतलब कि तेरह, तेरह आना चाहिए गुणनफल, तो दो संख्या ऐसी देखो जिनका गुणनफल कितना हो, तेरह हो, कितना हो, तेरह हो। तो मैंने क्या लिख दिया, तेरह इंटू एक लिख दिया या वन इंटू तेरह, ये इसके संभावित ऑर्डर होंगे, इसके अलावा और नहीं बनता। ऐसी दो संख्या देखो जिनका मल्टीप्लीकेशन कितना जाए, तेरह जाए, तो तेरह इंटू एक का होगा या एक इंटू तेरह का होगा, तो तेरह पंक्ति होगी, एक स्तंभ हो गया, या एक पंक्ति तेरह स्तंभ हो गए इसमें, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन, ये सेकंड क्वेश्चन था और ये सेकंड क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट है। अब थर्ड क्वेश्चन क्या है दे रखा आपको, यदि किसी मैट्रिक्स में, किसी मैट्रिक्स में में उपस्थित अवयवों की संख्या, उपस्थित अवयवों की संख्या 18 है, कितनी है? 18। तो उसका ऑर्डर क्या होगा? संभावित, संभावित ऑर्डर, ऑर्डर क्या होगा? तो संभावित ऑर्डर यहां पर क्या होगा इसमें, तो 18 दे रखा है तो एक ऑर्डर तो कितना 18 इंटू वन का हो गया, दूसरा ऑर्डर कितना वन इंटू अठारह ये हो गया। अब ऐसी दो संख्या देखो जिनका मल्टीप्लीकेशन कितना होता है 18 होता है। दो संख्या ऐसी देखो जिनका गुणनफल कितना होता है 18 होता है, तो क्या आएगा छत्तीस अठारह, तो छह इंटू तीन या तीन इंटू छह ये आएगा। तो ये इसके क्या होंगे संभावित ऑर्डर होंगे। कितने होंगे संभावित ऑर्डर। अब इसी में दूसरा पार्ट पूछ लिया, यदि उपस्थित अवयवों की संख्या कितनी है 5, इसी का सेकंड पार्ट, यदि उपस्थित अवयवों की संख्या, उपस्थित अवयवों की संख्या की संख्या 5 है तो संभावित ऑर्डर क्या होगा इसका, संभावित क्रम कितना हो जाएगा एक इंटू पांच हो सकता है या पांच इंटू एक। उपस्थित अवयवों की संख्या यदि 5 है, उपस्थित अवयवों की संख्या कितनी है 5 है, तो 5 है तो उसका संभावित ऑर्डर कितना होगा पांच इंटू एक होगा या एक इंटू पांच होगा। तो इसके संभावित क्या हो गए ऑर्डर हो गए, क्या हो गए संभावित ऑर्डर। तो आपने क्या पढ़ा, कोई भी मैट्रिक्स है उसमें उपस्थित अवयवों की संख्या दे रखी है, उपस्थित अवयवों की संख्या, तो उसके संभावित ऑर्डर देखने हैं। तो पहला इसमें ये देखो अभाज्य संख्या कौन सी है, एक तो उप-, उपस्थित अवयवों की संख्या है उसको एक से मल्टीप्लाई कर दो, तो उपस्थित अवयवों की संख्या जैसे यहाँ पर कितनी थी 24, तो ऑर्डर कितना होगा चौबीस इंटू वन, या दूसरा ऑर्डर हो जाएगा वन इंटू चौबीस, ये दो ऑर्डर हो गए। एक से मल्टीप्लाई कर दो, एक से क्या कर दो मल्टीप्लाई कर दो। एक पंक्ति भी हो सकती है, एक स्तंभ भी हो सकती है। यदि स्तंभ होगा तो बाद में गुणा होगा और पंक्ति होगी तो पहले गुणा हो जाएगी। फिर उसके बाद में दो ऐसी संख्या देखो जिनका गुणनफल कितना आ जाए चौबीस आ जाए, तो बारह इंटू दो, या फिर इसको क्या ले सकते हैं दो इंटू बारह ले सकते हैं, छह इंटू चार या चार इंटू छह ले सकते हैं। तो ये यहाँ पर मैट्रिक्स का क्या था, उपस्थित अवयवों की संख्या थी और उसमें आपने क्या ज्ञात किया था संभावित ऑर्डर, कि संभावित ऑर्डर क्या क्या होंगे। अब यहाँ पर आपको क्या बनानी है, इसमें मैट्रिक्स बनानी, क्या बनानी है मैट्रिक्स, किस ऑर्डर की मैट्रिक्स बनानी है वो देखो यहाँ पर।
तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार है, आपको दो इंटू दो की मैट्रिक्स बनानी है। मैट्रिक्स बनाइए, मैट्रिक्स बनानी है, दो इंटू दो की क्या बनानी है, मैट्रिक्स बनानी है, जिसके अवयव, जिसके अवयव निम्नानुसार है, निम्नानुसार है। ए आई जे बराबर आई प्लस जे का होल स्क्वायर बटा दो। तो आपको दो इंटू दो की क्या बनानी है, मैट्रिक्स बनानी है। दो इंटू दो की क्या बनानी है, मैट्रिक्स। दो ही पंक्ति हो और दो ही क्या हो यहाँ पर स्तंभ हो, उसकी क्या बनानी है, मैट्रिक्स बनानी है। और मैट्रिक्स के जो अवयवों को किससे मिलकर बने थे, इससे। ए आई जे बराबर आई प्लस जे का होल स्क्वायर अपॉन टू, इससे बन रहा है। तो किस ऑर्डर की बनानी है आपको, दो इंटू दो की बनानी है, दो इंटू दो की। तो दो इंटू दो का मतलब हो गया दो ही पंक्ति हो गई और दो ही क्या हो गया यहाँ पर स्तंभ। तो मैट्रिक्स क्या बनेगी यहाँ पर, मैट्रिक्स, इसको ए नाम दे देता हूं। तो दो इंटू दो के मैट्रिक्स बना दो, दो ही पंक्ति होगी और दो ही क्या होंगे, स्तंभ होंगे। तो ए ग्यारह, ए बारह, ए इक्कीस, ए बाईस। बोलो ए ग्यारह, ए बारह, ए इक्कीस, ए बाईस, दो ही पंक्ति होगी, दो ही क्या होगी, स्तंभ होंगे। पहली पंक्ति, दूसरी पंक्ति, आर वन are to, पहला column C one C two. तो मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना हुआ, दो इंटू दो हो गया। अब आपको ए ग्यारह निकालना कि ए ग्यारह का मान क्या होगा, तो किससे बन रहा है, इससे। ए आई जे बराबर आई प्लस जे का होल स्क्वायर बटा दो। आई किसको प्रेजेंट करता है, आई पंक्ति को प्रदर्शित करता है। जे किसको प्रदर्शित करता है, स्तंभ को प्रदर्शित करता है। जे किसको प्रदर्शित करता है, स्तंभ को प्रदर्शित करता है। तो आई तो पंक्ति होगी, जे क्या हो गया यहाँ पर, स्तंभ। अब देखो ए ग्यारह निकालना आपको, ए ग्यारह का मान कितना होगा, तो आई किसको प्रदर्शित करता है, पहले अक्षर को, ये आई हो गया, तो आई बराबर कितना होगा वन, जे बराबर भी कितना हो गया वन। तुलना कर लो इससे, तुलना कर लो, आई बराबर एक, जे बराबर एक, तो आई बराबर एक रखो, जे बराबर भी एक रखो, फिर इसका होल स्क्वायर बटा दो। तो दो का दो, एक प्लस एक कितने, दो, दो का स्क्वायर कितना चार बटा दो, तो कितना हो गया बोलो दो। तो ए ग्यारह का मान कितना आ गया, दो आ गया। अब ए बारह निकालना आपको, तो आई बराबर कितना है एक, जे बराबर दो। देखो आई बराबर एक, जे बराबर दो, तो एक प्लस दो का होल स्क्वायर बटा दो, तो तीन का स्क्वायर बटे दो, तो कितना नौ बटा दो। तो ए बारह का मान कितना होगा नौ बटा दो। फिर इसके बाद में निकालना है इक्कीस, तुलना करो आई बराबर दो जे बराबर एक, तो दो प्लस एक का स्क्वायर बटा दो, तो दो प्लस एक कितना तीन, तीन का स्क्वायर बटे दो, तो नौ बटा दो। फिर ए बाईस निकालना आपको, तो ए बराबर जे, आई बराबर दो जे बराबर दो, तो दो प्लस दो का स्क्वायर बटा दो, तो कितना दो प्लस दो कितने चार, चार का स्क्वायर बटे दो, तो कितना है सोलह बटे दो कितना आठ। तो ए ग्यारह का मान दो आ गया, ए बारह का मान कितना नौ बटा दो, ए इक्कीस का मान दो नौ बटा दो, ए बाईस का मान कितना आठ। तो अभिष्ट मैट्रिक्स, तो अभिष्ट मैट्रिक्स क्या बन जाएगी यहाँ पर, ए ग्यारह कितना है दो, ए बारह कितना नौ बटा दो, और यहाँ पर नौ बटा दो और आठ। ए ग्यारह का मान कितना था दो, तो दो लिखो यहाँ पर। ए बारह का कितना है नौ बटा दो, तो नौ बटा दो लिख दो। ए इक्कीस का मान नौ बटा दो, ए बाईस का मान कितना है आठ। ये मैट्रिक्स लिख दी, ये क्या लिख दी यहाँ पर मैट्रिक्स लिख दी, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्वेश्चन लिख रहा हूँ, उनको आप सोल्व करेंगे। इसके अलावा टू इंटू टू की मैट्रिक्स बनानी है, ये तो फर्स्ट भाग लिख दिया इसका। सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में ए आई जे बराबर I upon J, I upon J, इससे मैट्रिक्स बनानी है आपको। कितने ऑर्डर की, टू इंटू टू की, तो मैट्रिक्स क्या बनेगी ए ग्यारह, ए बारह, ए इक्कीस, ए बाईस, ये मैट्रिक्स बनेगी। तो यहाँ पर नियम क्या है, ए आई जे बराबर क्या आता है आई प्लस जे, तो ए ग्यारह निकालना आप तो एक, तो आई बराबर एक, जे बराबर एक, तो एक बटा एक, तो कितना हो गया एक। ए बारह निकालो तो आई बराबर एक, जे बराबर तो एक बटा दो गया। इक्कीस, तो यहाँ पर आई बराबर दो, जे बराबर एक, तो कितना दो गया। ए बाईस, तो दो बटा दो, तो कितना एक। तो अभिष्ट मैट्रिक्स, अभिष्ट मैट्रिक्स, तो अभिष्ट मैट्रिक्स क्या हो गया ए ग्यारह, ए ग्यारह का मान कितना हो गया वन, तो वन लिखो। ए बारह का मान कितना है एक बटा दो, एक बटा दो लिख दो। इक्कीस का मान कितना नौ, ए बाईस का मान एक, तो ये अभिष्ट मैट्रिक्स बन जाए। क्या बन जाएगी, अभिष्ट मैट्रिक्स बन जाएगी।
अब यहाँ पर मैं होमवर्क के लिए दे रहा हूँ आपको होमवर्क, तो तीसरा इसी का क्वेश्चन दे रखा आपको, A I J equal I plus two J बटे टू का होल स्क्वायर, ये दे रखा है। ए आई जे बराबर कितना है, आई प्लस टू जे का होल स्क्वायर अपॉन टू। किस ऑर्डर की बनानी है, टू इंटू टू ऑर्डर की मैट्रिक्स बनानी है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं फिफ्थ क्वेश्चन लिख रहा हूँ, वो आपको सोल्व करना है। फिफ्थ क्वेश्चन, थ्री इंटू चार क्रम की मैट्रिक्स बनाइए जिनके अवयव, जिनके अवयव निम्नलिखित है, निम्नलिखित है। ए आई जे बराबर वन बाई टू माइनस तीन आई प्लस जे का मापांक, दूसरा दे रखा आपको ए आई जे बराबर टू आई माइनस जे। ये होमवर्क के लिए क्वेश्चन है। ए आई जे बराबर वन बाई टू, ये क्या आ गया, मापांक हो गया, माइनस तीन आई प्लस जे मापांक, जैसे माइनस टू का मापांक कितना होगा, टू होगा, टू का मापांक भी कितना, टू होगा। मतलब ये इसका मान यदि आपको नेगेटिव मान आ रहा है, कितना आ रहा है, नेगेटिव मान, तो प्लस में लिख देंगे, किस में लिखेंगे, प्लस में मापांक। ए आई जे बराबर एक बटा दो माइनस तीन आई प्लस जे, तो तीन इंटू चार क्रम की मैट्रिक्स बनानी है। दूसरा ए आई जे बराबर दे रहा है टू आई माइनस जे, वो भी तीन इंटू चार के। तो पहले आप क्या बनाएंगे, तीन इंटू चार के मैट्रिक्स बनाएंगे, जिसमें तीन ही तो क्या हो, पंक्ति हो और चार स्तंभ हो। तो क्या बनेगा, ए ग्यारह, ए बारह, ए तेरह, ए चौदह, ए इक्कीस, ए बाईस, ए तेईस, ए चौबीस, फिर ए इकतीस, ए बत्तीस, ए तैतीस, ए चौंतीस, ये मैट्रिक्स बनेगी। अब ए ग्यारह का मान इससे लिखेंगे, ए बारह का मान इससे निकालो, ए तेरह का मान निकालो, ए चौदह का मान, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, इनका मान निकालो, मान रख दो तो अभिष्ट मैट्रिक्स बन जाएगी। दूसरी मैट्रिक्स इस नियम से बनानी है तो इस नियम से इसमें भी ये मान रख दो तो दूसरी मैट्रिक्स बन जाएगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही पढ़ाएंगे। थर्ड लेक्चर में आपको इससे आगे वाले क्वेश्चन सोल्व कराएंगे, एग्जाम्पल सोल्व कराएंगे। धन्यवाद।